तो वेल गाइस, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम अपनी रॉ वोकल्स में यूज़ करने वाले हैं vocal chain, और उस vocal chain को डेवलप करने के लिए, डिज़ाइन करने के लिए जो हमारे पास रेफरेंस है वो है नन अदर देन Drake का। Drake जो इस टाइम सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल, इन्फ्लुएंशियल और सबसे ज़्यादा पॉपुलर आर्टिस्ट में से एक है वर्ल्ड वाइड, और जिनको हमेशा अप्रिशिएट किया जाता है उनके वोकल्स के लिए। तो आज हम देखेंगे कि Drake अपने वोकल्स पे कौन-कौन से इफेक्ट्स लगाते हैं, उन सारे ही इफेक्ट्स को हम स्टडी करेंगे। हम अपनी रॉ वोकल को प्रोसेस करने वाले हैं by taking the reference from Drake's vocal chain. So let's start rolling with this one. So yes guys, सबसे पहले बात कर लेते हैं इन सारे इफेक्ट्स के बारे में, प्लगइन्स के बारे में। तो काफ़ी सारे आर्टिकल्स, काफ़ी सारे यूट्यूब वीडियोस, काफ़ी सारे जो Drake के इंजीनियर्स हैं उनके जो इंटरव्यूज़ है वो सारी चीज़ें देखने के बाद ही मैंने ये सारे प्लगइन यहाँ पर शॉर्टलिस्ट कर रखे हैं जो कि Drake एक्चुअली में अपनी वोकल्स में यूज़ कर रहे हैं। और सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे जो रॉ वोकल्स हैं वो कैसे सुनाई दे रहे हैं, और उसके बाद हम इन पे सारे प्लगइन्स यूज़ करके देखेंगे और उससे हमें पता चलेगा कि हमारे जो वोकल्स हैं वो प्रोसेस होने के बाद कैसे साउंड कर रहे हैं। तो सबसे पहले सुनते हैं हमारे रॉ वोकल्स।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज़ ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में।
और अब सुनते हैं हमारे प्रोसेस्ड वोकल्स।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज़ ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन।
सो यस गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑटो ट्यून के बारे में। एन टी एस का ऑटो ट्यून हम यूज़ करने वाले हैं। रिटर्न स्पीड हम पाँच के आसपास रखने वाले हैं। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि जो एक रोबोटिक टेक्सचर सा जो आता है वो हमेशा यहाँ पर हमें मिले, क्रिस्पनेस जो रहती है वोकल की वो हमें मिले। फ्लेक्स ट्यून ये यहाँ पर है जो मिक्स ब्लेंड होना है बिटवीन आपके जो वोकल्स आपने प्रोसेस किए और जो नेचुरल वोकल्स है उसके बीच का जो ब्लेंड है वो हमने फ्लेक्स टेन यहाँ पर टेन के आसपास हमने सॉर्ट कर रखा है। ह्यूमनाइज टेन के आसपास रखेंगे। जी माइनर ऑलरेडी हमारा स्केल।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज़ ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी।
इक्वलाइज़र की बात कर लेते हैं। चैनल इक्वलाइज़र कुछ नहीं किया हमने, बहुत सिंपल रखा है। अपनी जो लो रेंज फ्रीक्वेंसी थी हमने उनको सबसे पहले कट डाउन किया है।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज़ ड्रीम में,
अपनी मिड फ्रीक्वेंसीज जो नेज़ल फ्रीक्वेंसी थी उसको कट डाउन किया है, और जो हार्शनेस थी, जो विस्लिंग साउंड थी, जो इम्प्योरिटीज़ थी हमने वो सारी कट डाउन की है। और किसी भी तरह का कोई एम्पलीफिकेशन हमने यहाँ पर नहीं किया, किसी भी फ्रीक्वेंसी रेंज को हमने बूस्ट नहीं किया है। और
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज़ ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है हमारे कंप्रेशर। कंप्रेशर क्या करते हैं, जो आपकी रेंज होती है जिस रेंज पे आप अपने वोकल्स रखना चाहते हो और उससे ऊपर कई बार होता है रिकॉर्डिंग करते टाइम कई चीज़ें आपकी, कई कई वर्ड्स, कई सेंटेंस, कई फ्रेजेस आपके काफ़ी ज़्यादा लाउड हो जाते हैं, तो उनको बैलेंस करने के लिए हम कंप्रेशर को यूज़ करते हैं सो that कि जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज हमारी गई है उसको कंप्रेस कर दे। उसके लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं इनबिल्ट जो मैं DAW यूज़ कर रहा हूँ अपना लॉजिक, उसका जो इनबिल्ट कंप्रेशर है हम वो यूज़ करने वाले हैं। और इससे जो मुझे टेक्सचर मिलता है वो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। थ्रेशोल्ड, रेशो, मेकअप, इन सब के बारे में ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ जहाँ पे हमने हर एक चीज़ को यहाँ पर हमने डिस्कस किया कि रिलीज़ क्या होता है, मेकअप क्या होता है, तो आप वो चेक करो।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज, किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, काटे के
कुछ वर्ड्स जो कम लाउड है उनको कैसे लाउड करना है वो हम आगे देखेंगे। कंसोल ई क्यू एक और इक्वलाइजर हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं और इसको यूज़ करने का सिर्फ एक पर्पस है कि जो आपको जो विंटेज, जो क्लासिक ओल्ड स्कूल आपको जो वोकल टेक्सचर चाहिए होता है, जिसमें वो, अ, सैचुरेशन होती है, जिसमें वो वार्मथ होती है, वो जो फैट साउंड होती है, उसको अचीव करने के लिए हम इस कंप्रेशर को यूज़ करते हैं। वेव की तरफ से आता है विंटेज कंसोल ई क्यू, बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल इसको यूज़ करते हैं और यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, बट हम यहाँ पर लो कट को 50 डीबी के आसपास रखने वाले हैं और साथ में मिड फ्रीक्वेंसी को भी थोड़ा सा छेड़ने वाले हैं। और जो हमारा आउटपुट होगा यहाँ पर हम वो थोड़ा सा स्मूथ रखेंगे ताकि वो सिल्की स्मूथ बटरी इफेक्ट जो Drake के वोकल्स में आपको सुनाई देने जो आती है, हम उसको अचीव करने की कोशिश करें। तो यहाँ पर हम रखेंगे स्मूथ और सुनकर देखते हैं
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज, किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम।
वोकल्स। अब जैसे आप सुन पा रहे हो इसमें एक अलग से ही ब्रॉडनेस आ गई है, सैचुरेशन आ गई और ऐसा लग रहा है कि वोकल को काफ़ी अच्छे से ट्रीट किया गया है और वो भी हार्डवेयर पे ट्रीट किया गया। डीएसआर को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ईजी है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। डीएसआर क्या है, जब भी आप गाना गा रहे हो तो ऐसे कुछ वर्ड्स होते हैं जो ये वाली साउंड प्रोड्यूस करते हैं और जो आपके कानों में चुभ सकती है, तो उसको फिक्स करने के लिए क्या सॉल्यूशन है, हम यूज़ करेंगे डी एस आर टू। अगेन बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है और हम यहाँ पर थ्रेशोल्ड अपने सेट कर लेंगे कि कहाँ पर आपको चाहिए और कितना रिड्यूस करना है, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर करेंगे। पर्सनली मेरे को डी एस आर के लिए ये प्लगइन काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अब बात करते हैं सैचुरेशन की, टेक्सचर की, तो उसके लिए हमें चाहिए सी एल ए टू। अगेन ये वेव के बंडल के साथ आपको आता है और ये सिर्फ वोकल को जो सैचुरेशन आपने देनी है, जो उसमें क्रिस्पनेस देनी है, जो टेक्सचर देना है, उसके लिए यूज़ किया जाता है। कुछ इस तरह की हमारी सेटिंग रहने वाली है। हम कोशिश ये करेंगे कि वोकल को काफ़ी ज़्यादा टाइट रखने की कोशिश करेंगे और ट्रेबल भी हम इतनी इस तरह से मैनेज करेंगे कि वो काफ़ी बैलेंस रहे। और एक बार मैं आपको सुना देता हूँ सो दैट आपको आइडिया मिले कि इसके साथ कैसा लग रहा है, इसके बिना कैसा लग रहा है। इसके बिना
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज, किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, काटे के साल फटे जूते और एक सीन में।
हम यूज़ करने वाले हैं मल्टीप्लायर और अगेन ये मल्टी बैंड कंप्रेशर है और इसको हम सिर्फ एक चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं कि जो हमारी फ्रीक्वेंसीज़ हैं, जो हमारी, अ, वो फ्रीक्वेंसीज़ है जो काफ़ी ज़्यादा दब जाती है या फिर ऐसी फ्रीक्वेंसीज़ जो खुल के बाहर नहीं आ पाती है, उसको किस तरह से मैनेज करना है उनको, और जो एक्स्ट्रा जो हमारी फ्रीक्वेंसीज़ जा रही है उनको कैसे कट डाउन करना है, ये उसके लिए यूज़ किया जाता है। सो यस, एम वी टू का जो बेसिक पर्पस है वो ये है कि जो आपकी वोकल्स है उसमें एक, अ, ब्रॉडनेस लेकर आए, एक वार्मथ लेकर आए। Low level frequencies high level frequencies को मैनेज करता है। आउटपुट हमने माइनस थ्री के आसपास रखा है क्योंकि हम यहाँ पर इतना गेन भी करने वाले हैं, उसको बैलेंस करने के लिए रखना काफ़ी ज़रूरी होता है। एक बार सुना लेता हूँ उसके साथ कैसा साउंड कर रहा है।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, काटे कई साल फटे जूते और एक जीन में, रंग।
वर्ड खिल रहे हैं, मतलब हर एक वर्ड जो है वो क्रिस्प है, वो हर एक वर्ड अपने आप में कंप्लीट लग रहा है, खुल के आ रहा है और आपको कहीं से ऐसा नहीं लग रहा कि वर्ड दब रहा है या फिर कहीं पर ये ऐसा लग रहा हो कि कंप्रेस किया गया बहुत ज़्यादा। स्कैप्स, स्कैप्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक ऐसा सैचुरेटर है, एक ऐसा हाँ, मतलब कंप्रेसर है जो कि आप देखोगे कि Drake के हर एक गाने में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और काफ़ी टाइम के बाद Drake ही इसको वापस लेकर आया। इससे पहले ये जो प्लगइन है वो एक्चुअली में यूज़ किया जाता था फॉर जे-ज़ी। अगर जे-ज़ी के आपने गाने सुने तो उसमें जे-ज़ी के वोकल्स में ये प्लगइन काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता था ताकि उनकी वोकल में जो बेसी है, जो बेस लाइन है उसकी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगे, ताकि वो मेनली वाला जो फील है वो आपको यहाँ पर देखने को मिले। यहाँ पर हम प्री एम्प हीट दे रहे हैं अपने वोकल्स पे। प्लस स्पेशली जो इसका सबसे बेस्ट चीज़ मुझे लगती है वो ये है कि आप लेफ्ट और राइट चैनल को यहाँ पर प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो। कुछ
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, काटे कई साल फटे जूते और एक जीन में, रंगों से रंग।
जो वो हीट है उसकी वजह से जो टेक्सचर बना है, जो मज़ा आ रहा है सुन के, वो नेक्स्ट लेवल है। तो yes, Scheps 73 old school OG saturation आपके वोकल्स के लिए, और ये एक्चुअली में 808 बेस इन सब चीज़ों में भी यूज़ किया जाता है सेम पर्पज़ के लिए। लास्ट में हम यूज़ करेंगे फ्रेश एयर। फ्रेश एयर के ऊपर मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बनाई थी। इसका क्या काम है? फ्रेश एयर बेसिकली इसका काम यह है कि जो आपकी मिड फ्रिक्वेंसीज आती है, जो आपके वोकल्स में होती है, ये उनको बूस्ट करता है, कंट्रोल करने में हेल्प करता है, और जो आपकी हाई एंड जो आपकी एयर फ्रिक्वेंसीज जो आप वोकल्स में होती है उसमें जो एयर होती है वो भी अलग अलग कैटेगरीज में होती है, मिड रेंज, लो रेंज और हाई रेंज। ये उन सारी फ्रिक्वेंसीज को कंट्रोल करता है और इससे कितना फ़र्क पड़ सकता है आप देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा सुन के।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज।
और अब सुनते हैं विथ फ्रेश एयर।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, काटे कई साल फटे जूते और एक जीन में, रंगों से रंग।
हल्का सा जो ट्रेबल सिबिलेंस थी हमने उसे कंट्रोल कर लिया है, थोड़ा 60 के आसपास हम इसे लेकर के, बट आई थिंक अब हमारे वोकल बहुत ज़्यादा क्रिस्प, क्लियर और बेटर साउंड कर रहे हैं। यस, अब बात कर लेते हैं बस के बारे में। तो यस, बस में हम क्या क्या करने वाले हैं। सबसे पहले वाला हला, यस, बहुत ज़्यादा पॉपुलर वोकल्स विंटेज वर्ब अगर आपको चाहिए, आपको रिवर्ब देने अपने वोकल्स में तो बस में डालेंगे। सबसे पहले तो हम उसे बस में डालेंगे ताकि उसको आप अलग से कंट्रोल कर सको, मॉनिटर कर सको, मैनेज कर सको। कुछ इस तरह की सेटिंग में रखूँगा। बॉक्स प्लेट हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। इसके अलावा हमने डिले के ऊपर काम करा। रिवर्ब और डिले आपके सॉन्ग स्पेस को पूरा सोनिकली चेंज कर सकते हैं। तो डिले हमने यहाँ पर एच डिले यूज़ किया। अगेन हॉलीवुड में काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूसर्स इसे यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, specially for pop songs, jazz songs, hip hop song, rap song. और इसका काम है आपको एक नाइस एम्बियंस देना, डिले के थ्रू वो पॉसिबल है।
सुबह के तीन बजे देखूँ रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन।
और फाइनली चैनल EQ, जहाँ पर हम एक्चुअली में वो सारी चीज़ें करने वाले हैं जो हमें बूस्ट करनी थी। जैसे मैंने लास्ट टाइम आपको बोला कि हमने लास्ट अपनी लो फ्रीक्वेंसीज को कट डाउन किया, अपनी सिविलियन साउंड को कट डाउन किया और यहाँ पर हम बूस्ट करेंगे अपनी वो सारी फ्रीक्वेंसीज को। क्रोम वर्ब अगेन ये यूज़ किया जाता है रिवर्ब के लिए और मुझे लगता है कि ये वन ऑफ द बेस्ट है इस टाइम। अगर आपको अपनी रिवर्ब, अपने वोकल्स पे रिवर्ब लेकर आना है तो उसके लिए ये सबसे बेस्ट आपको सेटिंग्स देने वाला है।
सुबह के तीन बजे देखो रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में।
सो यस गाइस, अब हमारे वोकल बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और हम इसको यूज़ कर सकते हैं for the next stage of mixing and mastering. पहले सुनते हैं हमारे वोकल्स कैसे साउंड कर रहे हैं और उसके बाद भी सुनते हैं इसको विद बीट।
सुबह के तीन बजे देखो रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, कांटे के साल फटे जूते और एक जीन में, रंगों से रंगे हाथ अगर हसल रियल आर्ट, दादा की बातें याद रोया ना मैं उनके बाद।
सो यस फाइनली गाइस, हमने अपने वोकल्स में ये सारे इफेक्ट्स लगाकर देखे और अब मुझे वोकल्स काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई कर रही है मेरी और मुझे लग रहा है कि इसमें क्लैरिटी आ गई है। इसमें जो हमें सैचुरेशन चाहिए थी, जो वार्म चाहिए थी, जो हमें क्रिस्पनेस चाहिए थी, वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर अचीव कर ली है। और अगर आप ये चाहते हैं कि मैं आपके लिए इस प्रीसेट को सेव करूँ और आपके साथ शेयर करूँ सो दैट कि आप उसको अपने डॉ में यूज़ कर सके, तो please do let me know in the comment section. हम वो भी कर सकते हैं। एक इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करो ताकि उसको भी इससे बेनिफिट मिल सके। I will see you in the next video. Till then lots of love and peace.